हेलो दोस्तों, आप कैसे हैं? और मैं विजय कुशवाहा और आप देख रहे हैं Bajrang Beej Bhandar यूट्यूब चैनल। और आज हम बात करेंगे एक प्रोडक्ट के बारे में और उस प्रोडक्ट का नाम kavach है। तो आज हम kavach प्रोडक्ट के बारे में बात करेंगे कि ये प्रोडक्ट क्या है, इसमें क्या टेक्निकल पाया जाता है, इसको जब भी हम फसलों पर प्रयोग करते हैं तो ये किन किन रोगों को कंट्रोल करता है, इसको हम किन किन फसलों पर प्रयोग कर सकते हैं, इसको कैसे प्रयोग करना चाहिए, कब प्रयोग करना चाहिए और इसकी कितनी मात्रा हमको फसल पर प्रयोग करनी चाहिए, इसकी कीमत क्या है, तो सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। तो जो भी लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे खेती संबंधी नई नई जानकारी आपको यहाँ से मिलती रहे। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि इस प्रोडक्ट का नाम kavach है और ये kavach एक फंजीसाइड है जो कि ये syngenta कंपनी का ये प्रोडक्ट है। इसमें एक टेक्निकल पाया जाता है और उस टेक्निकल का नाम Chlorothalonil है, जो कि इसमें 75% WP फॉर्म में पाया जाता है। ये एक कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है। जी हाँ दोस्तों, ये एक कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है और ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंजीसाइड है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंजीसाइड का मतलब ये है कि इसको जब भी हम फसलों पर प्रयोग करते हैं, ये फसलों में लगने वाले अलग अलग रोगों को कंट्रोल करता है। ये किन किन रोगों को कंट्रोल करता है तो हम एक नए रोगों पर भी डाल लेते हैं। जैसे कि सेब की फसल में स्कैब रोग लगता है, उसको कंट्रोल करता है। कद्दू की फसल में, अंगूर की फसल में पाउडरी मिल्ड्यू रोग लगता है, डाउनी मिल्ड्यू रोग लगता है, उसको कंट्रोल करता है। इसके अलावा सेब में एंथ्रेक्नोज रोग लगता है, उसको कंट्रोल करता है। फसलों में लीफ स्पॉट रोग लगता है, उसको भी कंट्रोल करता है। ब्लाइट को कंट्रोल करता है। आलू की फसल में, टमाटर की फसल में अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट रोग लगते हैं, उनको भी ये कंट्रोल करता है। फल सड़न रोग को कंट्रोल करता है, जैसे कि टमाटर की फसल में फल सड़न रोग लगता है और भी कई फसलों में लगता है। इसके अलावा मूंगफली में एक टिक्का रोग लगता है, उसको भी कंट्रोल करता है। तो ये फसलों में लगने वाले फंगस से अलग अलग रोगों को ये कंट्रोल करता है। अब बात करते हैं कि इसको हम किन किन फसलों में प्रयोग कर सकते हैं। तो इस प्रोडक्ट को आप लगभग सभी फसलों में प्रयोग कर सकते हैं, जैसे सेब, आम, अमरूद, लीची, अंगूर, मिर्च, टमाटर, बैगन, फूलगोभी, बंदगोभी, अदरक, लहसुन, प्याज, करेला, खीरा, ककड़ी। इनके अलावा और भी अन्य फसलें हैं जैसे मटर, सेम, भिंडी, पालक। लगभग सभी फसलों में आप इस प्रोडक्ट का प्रयोग कर सकते हैं। इसके अलावा मूंगफली में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और भी अन्य फसलों में आप इस प्रोडक्ट का प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसको हम कब प्रयोग कर सकते हैं और कैसे प्रयोग कर सकते हैं। तो इस प्रोडक्ट को आप फसल की किसी भी अवस्था पर प्रयोग कर सकते हैं। जब भी आपकी फसल में रोगों का प्रकोप दिखाई दे या रोगों का प्रकोप नहीं भी दिखाई दे तब भी आप इस प्रोडक्ट का प्रयोग कर सकते हैं। इसको कैसे प्रयोग करना चाहिए, तो इसको एक ही तरीके से प्रयोग कर सकते हैं कि जब भी आप अपनी फसल पर छिड़काव कर रहे हैं तो छिड़काव के समय ही आप इस प्रोडक्ट का प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी डोज की कि इसकी डोज हमको कितनी प्रयोग करनी चाहिए। तो इसकी जो डोज है, इसकी डोज फसल की अवस्था पर, फसल के प्रकार पर, मौसम पर और रोगों के प्रकोप पर निर्भर करती है कि इसकी कितनी डोज हमको प्रयोग करनी चाहिए। एक एवरेज इसकी डोज आप इसको लगभग 400 से 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आप पंप के हिसाब से इस्तेमाल कर रहे हैं, टंकी के हिसाब से इस्तेमाल कर रहे हैं तो 40 से 50 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी में या 40 से 50 ग्राम प्रति टंकी के हिसाब से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसको जब भी हम प्रयोग करते हैं तो ये कितने दिनों तक रिजल्ट दिखाता है और इसको हम किस किस प्रोडक्ट के साथ प्रयोग कर सकते हैं। तो इस प्रोडक्ट को आप जब भी प्रयोग कर रहे हैं तो इस प्रोडक्ट को, जैसा कि हमने पहले ही बताया कि ये कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है, इस प्रोडक्ट को आप किसी भी सिस्टमेटिक फंजीसाइड के साथ भी प्रयोग कर सकते हैं। सिस्टमेटिक टेक्निकल कई आते हैं मार्केट में, जैसे एजॉक्सिस्ट्रोबिन 23% आता है और भी कई टेक्निकल आते हैं, तो आप किसी भी सिस्टमेटिक फंजीसाइड के साथ प्रयोग कर सकते हैं। इनके अलावा आप किसी भी टॉनिक के साथ भी प्रयोग कर सकते हैं, किसी भी कीटनाशक के साथ भी आप प्रयोग कर सकते हैं। तो इसको आप किसी भी सिस्टमेटिक फंजीसाइड, टॉनिक और किसी भी कीटनाशक के साथ आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसको एक बार प्रयोग करने से इसकी फसल पर कितने दिनों तक रिजल्ट रहता है, तो इसको एक बार प्रयोग करने से लगभग 10 से 12 दिनों तक आपकी फसल पर अच्छी तरीके से रिजल्ट देखने को मिलता है। इस प्रोडक्ट को यदि आप स्टिकर के साथ प्रयोग करते हैं तब ये आपकी फसल पर और भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाता है। और कभी भी आप स्प्रे कर रहे हैं और विशेष रूप से यदि आप बरसात के सीजन में स्प्रे कर रहे हैं तो आप स्टिकर का प्रयोग करना न भूलें। आप स्टिकर का प्रयोग करते रहें बरसात सीजन में। जब भी बरसात का समय होता है उस समय आप किसी भी फसल में यदि स्प्रे कर रहे हैं उस समय आप स्टिकर का प्रयोग करते रहें। तो आप इस प्रोडक्ट के साथ भी स्टिकर का प्रयोग कर सकते हैं। स्टिकर का यदि प्रयोग करते हैं तब ये आपकी फसल पर और भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाता है। अब बात करते हैं कि इसकी कीमत क्या है, तो इसकी कीमत अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग भी हो सकती है, रेटें बढ़ भी सकती हैं। प्रतिवर्ष ज़्यादातर टेक्निकलों की रेटें बढ़ती भी रहती हैं। इसकी जो रेट है, इसकी रेट ये मार्केट में आपको बारह सौ रुपये से चौदह सौ रुपये प्रति किलो के हिसाब से मिल जाएगा और रेटें बढ़ती भी रहती हैं, अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग भी हो सकती हैं। तो आपके यहाँ किस रेट में मिल रहा है आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं। तो ये रही kavach प्रोडक्ट से संबंधित जानकारी। तो आप देखते रहिए Bajrang beej bhandar यूट्यूब चैनल और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जय जवान जय किसान।